एक व्यापारी व्यापार करने के लिए एक शहर से दूसरे शहर जाता था। बीच में रेगिस्तान का कुछ इलाका पड़ता था। वह आदमी एक नेगेटिव सोच वाला इंसान था। हमेशा शिकायत करता रहता था कि मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, इसकी कमी है, उसकी कमी है। एक दिन वह रेगिस्तान में से गुजर रहा था, तभी उसकी पानी की बोतल खाली हो जाती है। उसे बड़ी ज़ोर की प्यास लगती है, लेकिन रेगिस्तान में पानी ना मिलने की वजह से उसे बहुत गुस्सा आता है और बोलता है कि कितना ख़राब जगह है, ना कोई पेड़ ना पानी, रास्ता भी लंबा है, रेगिस्तान पार करना पड़ता है। तभी आसमान की तरफ़ देखा करके कहता है कि भगवान ये कैसा जगह बना दी है आपने, अगर मेरे पास है बहुत सारा पानी होता, बहुत सारे संसाधन होते तो इस जगह पर हरियाली कर देता, बहुत सारा पेड़ लगा देता। वह आदमी ऊपर देखकर ये सब बातें कह रहा होता है और ऐसा लग रहा था कि जैसे ऊपर वाले से जवाब का प्रतीक्षा कर रहा हो कि भगवान कुछ कह दे। अब चमत्कार ये हुआ कि वह जैसे ही नीचे देखा, उसे अपने आँख के नीचे सामने एक कुआँ दिखाई दिया। वह पूरी तरह से घबरा गया क्योंकि उसने कभी भी उस रेगिस्तान में कुआँ नहीं देखा था। वह कुएँ के पास पहुँचा और देखा कि कुआँ पूरी तरह पानी से भरा हुआ है, परंतु वह आदमी नेगेटिव सोच वाला था और हमेशा शिकायत करता रहता था। और फिर से आसमान की तरफ़ देखते हुए बोला, भगवान पानी से भरा कुआँ तो दे दिया, लेकिन पानी निकालूँगा कैसे? तो इस बार जब वह नीचे देखा तो फिर से चमत्कार हुआ, उसे कुएँ के पास रस्सी और बाल्टी दिखाई दी। लेकिन आदमी फिर से ऊपर देखा और बोला, भगवान अब इस पानी को ले जाऊँगा कैसे? तभी उसको एहसास हुआ जैसे उसके पीछे कोई है। वह पीछे मुड़कर देखा तो एक ऊँट खड़ा हुआ होता है। वह पूरी तरह से घबरा गया, सोचने लगा कि ये तो सच में होने लग रहा है। मैं बातों बातों में कहा तो दिया, अब मुझे यह हरियाली करनी पड़ेगी और पेड़ लगाने की ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। आदमी को पानी से भरा हुआ कुआँ मिल गया, बाल्टी और रस्सी मिल गई, पानी को ले जाने के लिए ऊँट भी मिल गया, सब कुछ मिल गया। अब वह आदमी सोच रहा था कि ये मैं बातों बातों में क्या बोल दिया, ये तो गड़बड़ हो गया। अब वह तेज़ी से दौड़कर भागने लगा। वह भाग रहा था, ज़िम्मेदारी से बच रहा था। तभी एक कागज़ उड़ते आया और इसके शरीर से चिपक गया। उसने जब उस कागज़ को देखा तो उस पर लिखा हुआ था कि मैंने तुम्हें पानी दिया, कुआँ दिया, रस्सी और बाल्टी पानी को ले जाने के लिए साधन दिए, फिर भी क्यों बचकर भाग रहे हो? उस आदमी को लगा कि मेरे साथ पता नहीं क्या हो रहा है और दौड़ते दौड़ते रेगिस्तान को पार कर लिया, लेकिन उस रेगिस्तान को हरा भरा नहीं बनाया। यह कहानी हमें सिखाती है कि हम में से बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि बड़े स्कूल में पढ़ लिया होता या बड़े कॉलेज में चला गया होता तो ये कर लेता, अगर मेरे पास बहुत सारा पैसा होता तो ये कर लेता, मेरे बस मेरे साथ नहीं देता है, नहीं तो मैं पता नहीं क्या कर देता। हम हमेशा शिकायत ढूंढ करते हैं, अपनी ज़िम्मेदारी से बचकर भाग रहे होते हैं। ये कहानी हमें सिखाती है कि लाइफ में हम जो कुछ भी कर रहे हैं, सौ प्रतिशत ज़िम्मेदारी हमारी है कि उस काम को बिना किसी शिकायत के पूरा करें। तो दूसरों पर दोष देना, उनकी गलतियाँ बताना बंद कीजिए, अपनी गलतियों को सुधारना शुरू कीजिए।